नमस्कार, मैं Dr. Sanjeev Singh Rawat आपका स्वागत करता हूं। आज हम Vajrasana के बारे में आपको बताएंगे। Vajrasana में पहले पैरों को सीधा करके बैठ जाएं, फिर धीरे से एक पैर को फोल्ड करके बैठें, फिर दूसरा पैर फोल्ड करें और पीछे रख लें। दोनों पंजे मिले हुए, अंगूठे मिले हुए और एड़ियां बाहर की ओर होंगी इस Vajrasana में, और दोनों हाथ अपने घुटनों के ऊपर और थाइस के ऊपर रखेंगे। आंखें बंद नमता से, और धीरे धीरे सांस लें और धीरे धीरे सांस छोड़ें, धीरे धीरे सांस भरें और धीरे धीरे सांस छोड़ें। इसको आसन को करते रहें। इस आसन को Vajrasana इसीलिए कहा जाता है कि इसमें आपके थाइस जो हैं वो वज्र के समान बन जाते हैं और शरीर पूरा वज्र के समान हो जाता है। इसी में दूसरे साइड में घूम जाएं अब, फिर से इसी को रिपीट करें, पैर को फोल्ड करें, दोनों अंगूठे मिले हुए, एड़ियां बाहर की ओर, दोनों हाथ घुटनों के ऊपर, और सामान्य रूप से सांस भरें और छोड़ें। दोनों हाथ घुटनों के ऊपर, कमर सीधी, फिर पीछे की तरफ घूम जाएंगे। इसी में कहते पैरों की पोजीशन किस तरह से रखनी है वो इसमें ये दिखाई देगा आपको कि किस तरह से पैरों को कहाँ पे रखना है, किस तरह से पैरों को क्रॉस करके हल्का सा टच करके और उसके एड़ियों के ऊपर बैठते हैं। दोनों हाथ घुटनों के ऊपर, कमर बिल्कुल सीधी, बैकबोन स्ट्रेट रहेगी और Vajrasana में आपका शरीर वज्र के समान बनता है। इसमें आपकी पिंडलियां जो हैं, काफ मसल्स जिनको बोलते हैं, उन पर प्रेशर पड़ता है। इसके कारण क्या है कि पेट की मांसपेशियों पे इफेक्ट पड़ता है, तो पाचन क्रिया के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इस आसन को अगर रेगुलर दो से तीन मिनट करते हो खाने के बाद में, तो आपकी गैस्ट्रिक एसिडिटी और बहुत सारी पेट की बीमारियों में ये लाभकारी है। इस आसन से आपकी मांसपेशियां सुदृढ़ बनेंगी, थाइस की बैकबोन की स्टिफनेस खत्म होती है। अगर इस आसन के बारे में कोई भी प्रश्न है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, दो जो अगली वीडियो में हम इसके जवाब देंगे। धन्यवाद।